रधन टाड़ा जी अब अपने हेल्प पे फोकस कर रहे हैं और टाड़ा कमपनी क्रेजी हो चुकी है डिजाइन के उपर क्योंकि वो एक से एक कंसेप्स कार ले के आ रहे हैं अब से दोस्तों आपका स्वागत है अज मोटबी मिंदे में आप देख रहे हो कि यह गाड़ी की सीडी सीट सुरी सीधी नहीं है थोड़ी तेडी अभी फिलाल क्योंकि यहां पर आपको इसमें स्विवल सीट मिलते हैं आप बटन प्रेस करके इसकी सीट की ओरिंटेशन चें में आपको सिर्फ एक सिंगल बीपिलर का जो लाइन मिलता है वह मिल रहा है और विंच शीट आगे भी और एक बेसिकली मून रुफ का इनविज़ाईन यहां पर मिल जाता है यहां पेछे की सीट एक बैंच टाइप सीट है एक प्रॉपर सोफा है यहां पर बैंच पोल के सब बुरा मत मान लीजिए लेकिन यहां पर फील बहुत अच्छी है फाबरी का फीली बहुत सही है हेड्रेसी बहुत अच्छा लगता है और यहां पर हर एक परसन को अपना खुद का सराउंड साउंड और खुद की सीड़ मिलेगी चार लोगी सीडिंग है प्रॉपरली तब सुपे को दक रहे है कि और यहां से सीड़ आज औ आगे हो रही है बहुत छोटा सा मुवमेंट हैं कि एक से आप सीड़ आगे पर्सनलिस ही यहाँ पर है और ड्राइवर के लिए आप स्टेरिंग देख सकते हो के बहुत ही जाता यूनीक है बहुत ही अच्छा फिल आता है यहाँ और और आपको यहाँ पर हैप्टिक फीदबाक भी मिलेगा सब्सक्राइब यहाँ पर एक छोटा सा क्लस्टर मिलता है and that's it आपको डिजिल में कुछ नहीं मिलता बट आपको यहाँ पर यह स्क्रीन मिलती है जो बेसिकली यह कैमरा को कनेटेड है आप पीछे की तरफ देखें तो अब बहार आ जाते है तो आपको यह टेल लाइट मिलती है जो फ्लोई टेल लाइट है एंड टो एंड तक और यह ट देजाइन थोड़ा सा रोल स्वील देता है डेफिनिल देगा क्योंकि यह कार मॉडर्ण जेन के बारे में है और यह अब टाटा की थर्ड जेन के डिजाइन पे बनने वाली है फ्रनेट में भी आपको एक प्रॉपर फ्लोईंग एडी मिलती है और यह टाटा का नया लोगो है साथ शाथ आपको एक डिफिजर कांड डिजाइन मिलता है और यहां पे कुछ भी स्पेस नहीं मिलता कोई भी चीजों के लिए क्योंकि यह कार फुली एलेक्ट्रिक रहने वाली है और इसमें आपको कोई भी रिडिटर वगरा नहीं मिलेंगी साथ में अब यहां पे दे होंगा फुचरिस्टिक डेफिनिट एरोडानमिक काफी और ग्राउंड क्लियरंस नाम का चीज तो इसमें यह नहीं है तो कोई भी आप खड़े में जागे तो डेफिनिटली गसेगी और देखें में यह गाड़ी अगर रस्ते पर आई तो बहुत लोग घुम घुम के डिजाइन के साथ है रधन टाड़ा जी अब अपने हेल्फ पर फोकस कर रहे हैं और टाड़ा कमपनी क्रेजी हो चुकी है डिजाइन के उपर क्योंकि वह एक से एक कंसेप्सकार लेके आ रहे हैं आपकी व्यूस क्या है मुझे कॉमेंट सेक्शन में ज़रू बताईए शु